धारी देवी अलग बंदा की धारा के बीच इस्ठित एक ऐसा दिव मंदे जिनहें चरो धाम का सरचिक भी कहा जाता है जिन पर जिम्मे धारी है चार धामों की रच्छा की इतला दिव अश्थान है जहां पर मागंगा वा माधारे देवी का मिलन होता है ये ऐसी जागरत देवी हैं जिनकी प्रसंता छेत्र में उननलाता है और प्रोध प्रलैगो इनका भब शुरू प्रत दिन तीन बार बगलता है जब जब मनुष्ण ने भारी देवी को सक्ति कोचनोती देने की कोशिश किये है तब उसने बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ी ह तो चलिए मेरे साथ उत्राखंड के सरते जागरत देवी के दर्संके जो शौम भी हैं प्रलै भी जो अनकूडा हैं तो रौध भी जो शीतल हैं तो ज्वाला भी अलग रंदा पर निवाश करने वाली महा देवी धारी देवी जो हमारे शामने नदीद देख रहे हैं यह है अलग रंदान्दी जो बद्दिना से आ रही है पर लो दोस्तों स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल में आज हम जा रहे हैं हरद्वार की ओर जो बद्दिनात की तरफ से दसन करके आ रहे हैं तो हरद्वार जाने से पहले मैं आपको इससे पहले उत्राखंड की जगरत देवी जिशे कहा जाता है गारजन आप चारधाम यानि चारधाम की सरच्छत मा धारी देवी जो बहुत ही सकताली माना जाता है यहां तक कहा रहता है कि उत्राखंड के इस्च में कोई जागरत देता है तो वो धारी दिवी मंदिर पहुचने से पहले मैं आपको रुद्ध प्रयाख के दर्सन उपर से करा रहा हूँ आप ये वीडियो कहीं से भी देख सकते हो लेकिन मैं घर बैठे आपको दिखा रहा हूँ धारी दिवी मंदिर दर्सन तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जुरू करना और कमेंट्स में जैमातादी जुरू दिखना मैं आ चुका हूँ कड़िया सावल में यानि जहां है धारी देवी मंदिर इसमें मैं मुख द्वारब के गेट पर आचुका हूँ और मैं आपको नीचे की और ले चलना जै हो धारी देवी यहां से पांसो मीटर दूरी पर धारी देवी मंदिर पिस्तित है चलिए मेरे साथ अब मैं आपको नीचे की वर ले चलिए अगर आप चार धाम जा रहे हो या फिर बंदीनाथ धाम की वर जा रहे हो तो यहां आप जुरूर आईए आते समें या जाते समें इस मंदिर के दुरूर परस्तित करें कहा जाता है कि अगर इस मंदिर के दर्तन नहीं किये तो चार धाम के दौरां तो आपकी चार धाम की आत्रा धुरी वानी जाएगी, क्योंकि मा भारी दीवी को चार धाम का सरचक कहा जाता है यह अलग नानदा नंदी है और अलग नानदा की वीचु बाच में यह मंदिर है बहुत ही कोशूरा लगता है यह उत्राखण के सबसे खुफरत मंद्रों में से इनकी गिंती की जाती है तो सामने लोहे का पुल दिखाई पाड़ा है इस तरह के उत्राखण में आपको कई पुल देखने के गुलेंगे तार के द्वारा बनाएगा हम धारी देवी मंद्र के अंदर जा रहें ये है धारी देवी का मंद्र मता धारी देवी बैत चमतकारी देवी हैं कहा जाता है कि ये दिन में तीन बार अपना सुरूख मगलती है तो शुबे एक छोटी बच्ची होती है तो पहार में एक यूप्टी और साम ये ब्रद महला के रूप धानड कर लोती है यहां देखिए बहुत सारी घंटी आपको मिलेंगी जिन लोगों की मनों का उना पूर्भाती है तब यहां लोग घंटी बांद कर जाते हैं दोस्तो धारी देवी को चार अधामों की सरच्चक माना जटता है सभी लोग मानते हैं कि जो 2013 में केदारनात की आपदा आई थी तो धारी देवी के क्रोध के करण आई थी उस वक्त यहां पर काम कर रही एक विजली कंपनी ने मा धारी देवी की मुर्टी को बिना किशी उचित बिद्विधान के उसके मूल अश्थान से हटा दिया था ये घटना थी सुरा जून 2013 की साम सारे पांच गुजे जैसे ही ये मुर्टी हटाएगी उसके आधे घंते के बाद के दानात में भैंकर पलय आ गई थी और पूरा उत्राखंड त्राई त्राई कर उठा था हजारों लोगों की जान चली गई थी फिर वापत धारी देवी को उशी मूर अस्थान पर श्थापित कर दिया गया है इस त्राश्दीक में मंदिर भी बह गया था इसलिए सभी लोग धारी देवी को बहुत ही बड़ी आश्था है कोई ऐसा काम नहीं करते ही जिसे के धारी देवी को पुरा पुरूद आ जाए तो दोस्तों यह था धारी देवी का ब्लाक जिसमें थी खती उमिद करता हूं कि आपको वीडियो पतंद आई होगी तो वीडियो को लाइक वा चैन्रेल को सस्क्राइब ज़्यादा से श्यर्थ करें क्योंकि जिन्हों ने धारी देवी के दरसन नहीं किया है उन्हें जिस कर दो कर दो